Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS। हम करने जा रहे हैं UPSC mains previous year question analysis और आज हम देखेंगे general studies paper one Indian history section से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइस आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम भी किया होगा। सो गाइस आज हम Mahatma Gandhi जी के बारे में पढ़ेंगे कि उनके क्या थॉट्स थे, क्या-क्या चीज़ें वो उन्होंने अपनी लाइफ में अडॉप्ट की और क्या-क्या चीज़ें वो अपनी लाइफ से ही या उस एडॉप्शन से हमें सिखा के गए और उनका आज के टाइम पे कितना ज़्यादा रेलेवेंस है। It is going to be an amazing session guys, तो आपको बहुत ही बेहतरीन पॉइंट्स मिलने वाले हैं आज, उनको प्लीज़ अपने पास ज़रूर नोट करके रखिएगा। It will help you a lot in the near future. So अपना सेशन शुरू करने से पहले गाइज़, जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है वो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक के थ्रू आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और उसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको हमारी सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा जो आपके लिए Telegram चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट पोस्ट कर दी जाती हैं। और उसी के साथ साथ गाइस वीडियो लेक्चर्स भी जो आपके लिए अपलोड किए जाते हैं उनका भी डायरेक्ट लिंक आपको वहाँ पे प्रोवाइड डायरेक्टली हो जाएगा। और गाइज़ जो भी स्टूडेंट सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं मैं उनके लिए कहूँगी कि गाइज़ आपको Current Affairs के प्रिपरेशन के लिए, Current Affairs को फॉलो करने के लिए अपना टाइम, एफर्ट्स, मनी कहीं पे भी कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। All just you need to do is आपको हमारे रेगुलरली Jha Sir Academy पे जो आपको Current Affairs करवाए जाते हैं, आपको रेगुलर बेसिस पे एक वीडियो प्रोवाइड की जाती है, आप बस उसको रेगुलर बेसिस पे फॉलो कीजिए। डेली बस आपको एक से सवा घंटा देना है, अब that would be more than enough, क्योंकि हमारे Current Affairs से बाहर का गाइज आपसे कुछ भी पूछा नहीं जाएगा आपके एग्जाम में। सो, आपको सिर्फ डेली बेसिस पे रेगुलरली कंसिस्टेंट होके बिल्कुल इनको फॉलो करना है। और गाइज़ हमारा जीएस का pre plus mains batch run कर रहा है, आप उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उसमें GS 1, 2, 3 और 4 सबकी तैयारी करवाई जा रही है, बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी हो रही है गाइज़। और Jha Sir आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं उस बैच में। और अगर आप बैच की डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे और Jha Sir के द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका एग्ज़ाम निकलने से कोई नहीं रोक सकता गाइज़, आपका सिलेक्शन पक्का है। तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा इस बैच को। और गाइज़ हमारा एक मेंस का भी आंसर राइटिंग बैच रन कर रहा है जिसमें 500 प्लस क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस कराई जाती है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी हैं जो आपके आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं और आपको मिस्टेक्स बताते हैं और साथ ही साथ इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। और इसी के साथ गाइज आपको हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक सैम्पल आंसर भी दिया जाता है और साथ ही साथ वीडियो solution भी दिया जाता है with proper explanation. So guys जो भी स्टूडेंट्स बिल्कुल सीरियसली Civil Services की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इन इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पर व्हाट्सएप के थ्रू आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं।
तो चलिए गाइज अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। Question of the day is, throw light on the significance of thoughts of Mahatma Gandhi in the present times. वर्तमान समय में Mahatma Gandhi के विचारों के महत्व पर प्रकाश डालिए। ये question guys GS one Indian history section से लिया गया है और ये क्वेश्चन UPSC ने 2018 में पूछा था। सो गाइस जब हम इस क्वेश्चन की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से हम हमें Mahatma Gandhi के थॉट्स के बारे में पूछा गया है। सबसे पहली चीज़, जब हम मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उसमें हम Mahatma Gandhi का बहुत ज़्यादा उसमें एक महत्वपूर्ण उनका रोल हमें देखने को मिलता है, राइट। सो जिसमें हमें उनकी टेक्निक्स, उनका क्या क्या वो विचार रखते थे, क्या धारणा वो रखते थे, हर चीज़ के बारे में हमें पता चलता है। तो हमें उन्हीं पॉइंट्स को यूज़ करके जो भी उन्होंने जिस तरीके से भी जैसे रेजिस्ट करते थे या स्वराज के लिए उन्होंने डिमांड की थी, ठीक है, या जिस तरीके से वो मूवमेंट्स चलाते थे सभी के बेनिफिट में, तो हमें उनका ध्यान रखते हुए हमें उनको मेंशन करना है कि वो आज के टाइम पे, अब Mahatma Gandhi जी जब टाइम पे टाइम जिस टाइम पे थे उसको बहुत टाइम हो चुका है, right, near about a century जब उन्होंने मूवमेंट चलाई थी, सेंचुरी नहीं हुई है अभी, नियर अबाउट। तो अभी के टाइम पे, प्रेजेंट टाइम पे उसकी क्या रेलेवेंस है या वो आज के टाइम पे भी किस तरीके से ज़रू ज़रूरी हैं, किस तरीके से उनकी इम्पोर्टेंस हमें देखने को मिलती है, हमें उसके बारे में बताना है। सो, बहुत सिंपल सॉर्टेड क्वेश्चन है। हमें सिर्फ Mahatma Gandhi जी के जो हमने मॉडर्न हिस्ट्री में उनके बारे में पढ़ा है कि उनका क्या कहना था या क्या थॉट्स वो रखते थे, हमें उन्हीं को बताना है, क्योंकि बहुत सारे उनकी ऐसी थॉट्स हैं जो आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा रेलेवेंट रखते हैं, रेलेवेंट हैं, right. So let's start with our question. Gandhian thoughts underline the most humane way to resolve many of the problems that plague our times, as can be ascertained from the list given below. कि जो गांधी, जैसे गांधी जी के थॉट्स थे तो उनको बोलते थे गांधीयन थॉट्स। तो गांधीयन जो थॉट्स थे, जो गांधी जी के हमें विचार देखने को मिलते थे, वो ह्यूमेन मतलब मानवीय तरीके थे कुछ, जिससे कि हम प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर सकते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे हम इसको जानने के लिए देखें तो मानवीय तौर पे कैसे कि जैसे वो वायलेंस के अगेंस्ट थे कि भाई लड़के नहीं करना है। जैसे जो चौरा चौरी चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट उन्होंने वहाँ पे रोक दी थी जब चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था, क्योंकि वहाँ पे एक पुलिस स्टेशन को आग लगा दी गई थी। तो उन्होंने क्या कि नहीं, किसी को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, इस तरीके से हमें विद्रोह करना है।
इस तरीके से हमें रेजिस्ट करना है काम करने के लिए कि किसी को नुकसान ना हो, हमें लड़ना नहीं है। तो क्या है, एक ह्यूमेन तरीके से, मानवीय तरीके से कि हम इंसान हैं, मानवता को देखते हुए हमें उस हिसाब से ही काम करना है और प्रॉब्लम को रिजॉल्व करना है। जो दिक्कत है उसका solution उस तरीके से निकालना है कि किसी को नुकसान ना हो। तभी हम क्या बोलते थे, पैसिव रेजिस्टेंस, कि पैसिवली रेजिस्ट करो, रेजिस्ट करो, मना करो कि हम ये काम नहीं करेंगे या हम तुमसे सहमत नहीं है, लेकिन पैसिवली करो। जैसे कि उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में किया था कि उन्होंने रेजिस्ट तो किया लेकिन उन्होंने लड़ाई नहीं की, कुछ मार कुटाई नहीं की, कुछ नहीं किया। उन्होंने क्या किया, सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया, उन्होंने नमक बनाया, ठीक है। तो वो क्या है, पैसिव रेजिस्टेंस, तो उसमें किसी का नुकसान नहीं हुआ। तो इस तरीके से उनके जो थॉट्स हैं वो ह्यूमन वे पे, ह्यूमन वे को बताते हैं बेसिकली कि किस तरीके से प्रॉब्लम्स रिजॉल्व कर सकते हैं। अब उनमें से हम कुछ की बात करेंगे। तो सिग्निफिकेंस क्या है, फर्स्ट इज नॉन वायलेंस, अहिंसा। The ideal of non violence needs to guide the approach of individuals as well as nations and world organizations, as violence initiates a vicious circle of repression and injustice. अब जैसे नॉन वायलेंस हम देखें तो पहले के टाइम पे, उस टाइम पे गांधी जी ने इसको किस तरीके से यूज़ किया था, जैसे अभी हमने बात की कि रेजिस्ट करना है हमें लेकिन पैसिव रेजिस्टेंस करना है, हमें लड़ाई नहीं करनी है, हमें वॉयलेंस पे नहीं जाना, अहिंसा नहीं करनी है, हमें किसी से लड़ाई नहीं करनी, मारकुटाई नहीं करनी, कुछ नहीं करना, हमें नॉन वायलेंट तरीके से, शांतिपूर्वक तरीके से रेजिस्टेंस करना है, शांतिपूर्वक तरीके से हमें ब्रिटिशर्स की बात नहीं माननी है, लेकिन शांतिपूर्वक। तो वही चीज़ आज के टाइम पे भी ज़रूरी है, चाहे वो इंडिविजुअल्स के लेवल पे हम देखें या ऑल ओवर नेशंस के जो कंट्रीज़ देखने को मिलती हैं उनके लेवल पे देखें या वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके लेवल पे देखें, तो ये हर जगह पे ज़रूरी है। आज के टाइम पे ये एक आइडियल देखने को मिलता है। किस तरीके से कि हर एक दूसरी जगह, मतलब अगर हम डेली बेसिस पे देखें तो बहुत सारी जगह ऐसी हैं कि ऐसा कहीं नहीं होता होगा कि जहाँ पे लड़ाई नहीं होती है। बहुत सारी जगह डेली बेसिस पे हमें लड़ाइयाँ देखने को मिलती हैं, बेशक से वो फ्रेंड्स में हो या वो फैमिली में हो या वैसे सोसाइटी में हो या कि स्ट्रेंजर्स में भी हो, लेकिन बहुत सारी जगह पे हमें वो लड़ाइयाँ देखने को मिलती हैं। कई बार मार पिटाई भी हो जाती है, ठीक है। नेशंस के लेवल उस पर देखें हम तो नेशंस में भी अब क्या है, वर्ल्ड वॉर वन हुआ, क्यों हुआ? क्योंकि फाइट पे आए कि भाई हाँ ठीक है, हमें अपना एक्सपैंड करना है, अपनी कॉलोनीज़ बढ़ानी है या हमें अपना एरिया एक्सपैंड करना है, तो उस पर उन्होंने लड़ाई शुरू की। वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ। अब क्या है कि उसी चीज़ों पे वॉर अभी भी करता है, लड़ाई अभी भी होती है। अगर हम अपनी ही टेरिटरी की बात करें तो वाटर्स पे लड़ाई होती है, पानी के उस पे लड़ाई होती है, लैंड बॉर्डर्स पे लड़ाई होती है, जैसे हम north east, north eastern region में हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है, लैंड बॉर्डर्स पे भी लड़ाई होती है अपनी ही टेरिटरी में, या हम अपनी टेरिटरी के बाहर अगर दूसरी इनसे देखें तो चाइना के साथ बहुत सारे इश्यूज रहते हैं, पाकिस्तान के साथ रहते हैं, इवन कई बार बांग्लादेश, नेपाल, इनके साथ भी कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत इशू चल जा हो जाता है कई बार। तो क्या चीज़ है कि हमें वॉयलेंस नहीं करनी है। तो आज के टाइम पे इसीलिए इतना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वॉयलेंस जो है वो बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है, उससे कुछ नहीं मिलता, उससे सिर्फ एक हम किस में चले जाते हैं, एक ऐसे सर्कल में घुस जाते हैं जहाँ पे सिर्फ, अ, रिप्रेशन और इनजस्टिस ही हमें देखने को मिलता है, उससे हमें बेनिफिट कुछ नहीं होता है। इसीलिए आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा रेलेवेंस रखता है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हमें देखने को मिलता है नॉन वायलेंस का कॉन्सेप्ट। Second is satyagraha. The moral framework of resistance which marked Satyagraha is especially pertinent in the times when to be quiet or to collaborative seem to be the only dominant choice in face of any injustice. तो इसका क्या मतलब है, सत्याग्रह का यहाँ पे इम्पोर्टेंस हमें आज के टाइम पे क्या देखने को मिलता है कि ज-, जब हम रेजिस्ट करते हैं कि एक फ्रेमवर्क रेजिस्ट करने का कि हम आगे नहीं आ रहे, मतलब हम रेजिस्ट कर रहे हैं कि हम इस चीज़ में इन्वॉल्व होंगे ही नहीं या फिर हम ये काम नहीं करेंगे, तो ये आज के टाइम के हिसाब से अगर हम देखें तो ये उन, अ, टाइम के, उन समय के लिए ज़रूरी है या उस वक्त पे ये, अ, हमें काम में आता है जब हमें ये चीज़ दिख रही है कि कोई ऐसी इनजस्टिस हो रही है या कोई ऐसा काम हो रहा है जहाँ पे हमारा चुप रहना ही बेहतर है, ठीक है, या फिर हमारा सहयोग करना बेहतर है। तो वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि हम उस चीज़ को रेजिस्ट करें, हम उस चीज़ में घुसे ही ना, उस चीज़ को रेजिस्ट किया जाए, ज़रूरी नहीं है। अब इस चीज़ पे क्या होगा कि हर चीज़ कि हम खड़े खड़े देख रहे हैं, हम पीछे हो रहे हैं, किस कोई अगर इनजस्टिस हो रहा है, गलत हो रहा है, तो दैट इज़ रॉन्ग एब्सोल्युटली। लेकिन हर एक चीज़ में एंटर करना इज़ ऑल्सो नॉट गुड। जहाँ पे आपको दिख रहा है कि आपके एंटर करने से कोई, अ, बेनिफिट नहीं होने वाला है, बल्कि कोई हार्म ही हो सकता है आपको भी या सामने वाले को भी, तो वहाँ पे क्या है कि आप वैसे रेजिस्ट करो आप उसमें, क्योंकि वो टाइम ऐसा नहीं है, उस टाइम पे आपका चुप रहना ही ठीक है या फिर आपको उनको, उनका सहयोग देना, उनके साथ कोलैबोरेट करना ही बेटर है। तो वहाँ पे क्या कीजिए, वहाँ पे रेजिस्ट कीजिए, एक रेजिस्टेंस रखिए।
Next is Swaraj, Swarajya. In the age of markets laden with products based on generating and gratifying instinct of social approval, and when public imagination is become increasingly vulnerable to demagogues, the idea of Swaraj, which had economic, social, spiritual and political connotations, continues to be significant. कि आज के टाइम पे की जब हम बात करते हैं स्वराज का क्या मतलब है, सेल्फ रूल, अपना खुद का राज, ठीक है, सेल्फ रूल कर रहे हैं। तो हम बात करेंगे ऐसे, आज का ऐसा टाइम है जब मार्केट्स किस तरीके के हैं जहाँ पे प्रोडक्ट्स भरपूर हमें देखने को मिल रहे हैं, बहुत प्रोडक्ट्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब वो क्या है कि, कि क्या वो जनरेट, मतलब जो सोशल अप्रूवल है लोगों के हिसाब से वो जनरेट हो रहे हैं, उन्हीं के हिसाब से वो बनाए जा रहे हैं, मैन्युफैक्चर किए जा रहे हैं। लेकिन वहाँ पे क्या है कि जो पब्लिक की इमेजिनेशन है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से क्या होती जा रही है, कमज़ोर होती जा रही है पब्लिक की इमेजिनेशन। वो इतना ज़्यादा क्रिएटिविटी भी हमें नहीं देखने को मिल रही है, या पब्लिक की साइड से इतना ज़्यादा हमें अच्छे आइडियाज़ नहीं देखने को मिल रहे, लेकिन मार्केट्स फ्लडेड है प्रोडक्ट्स के साथ। तो इस टाइम पे आइडिया ऑफ स्वराज होना चाहिए, सेल्फ रूल की भाई ज़रूरी नहीं है। जैसे हम बात करते हैं कस्टमर सेंट्रिक होना चाहिए, इट इज़ गुड कि कस्टमर सेंट्रिक होना चाहिए, लेकिन इतना कस्टमर सेंट्रिक नहीं, क्योंकि एक कॉमन मैन में, जैसे हम बोल देते हैं कि एक कॉमन मैन में और एक ब्यूरोक्रेट की थिंकिंग में, माइंडसेट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। सिमिलरली जिस तरीके से एक पब्लिक की जो इमेजिनेशन होती है या जिस तरीके से एक प्रोड्यूसर मान लीजिए या एक अथॉरिटी जो एक अलग तरीके से अलग माइंडसेट के साथ सोच रही है, उसमें कई बार दिन रात का अंतर होता है। तो आज का टाइम क्या है कि पब्लिक की इमेजिनेशन बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती जा रही है, तो उस टाइम पे वो स्वराज सेल्फ रूल, जैसे पहले क्या चलता था प्रोडक्शन ओरिएंटेड, ठीक है, प्रोडक्शन के हिसाब से काम होता था, प्रोडक्शन सेंट्रिक हुआ करता था मार्केट, लेकिन फिर किस पे शिफ्ट किया, कंज्यूमर सेंट्रिक, कि जैसा कस्टमर को चाहिए उस हिसाब से हो। एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि कस्टमर तभी परचेज करेंगे तभी डिमांड होगा। बट अभी क्या चीज़ है कि पब्लिक की जो इमेजिनेशन है वो कम होती जा रही है, तो वहाँ पे इतना इनोवेशन या इतना अच्छे से हमें रिजल्ट नहीं कई बार देखने को मिलता, तो वहाँ पे सेल्फ रूल लाने की ज़रूरत है। चाहे अब ये हमने जैसे मार्केट के हिसाब से बात की, तो ये हर लेवल पे हर चीज़ में इम्पॉर्टेंट हो सकता है, चाहे हम इकोनॉमिक की बात करते हैं, सोशल की बात करते हैं, स्पिरिचुअल की बात करते हैं या पॉलिटिकल कॉनोटेशन की बात करते हैं, तो ये हर एक लेवल पे इम्पॉर्टेंट है। आई होप गाइज आप लोगों को ही समझ में आया होगा। मैं थोड़ा सा दोबारा से इसको बता देती हूँ, कंक्लूड कर देती हूँ कि क्या चीज़ है। मार्केट पहले क्या होती थी, प्रोड्यूसर के हिसाब से प्रोडक्ट्स बनाए जाते थे, उसको बोलते थे हम प्रोड्यूसर सेंट्रिक, ठीक है, कि जो उनको बेचने हैं जहाँ पे उनको बेनिफिट लग रहा है। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे उसको किस पे शिफ्ट किया गया, कंज्यूमर सेंट्रिक, कि जो कंज्यूमर्स को चाहिए, जो हमारे एंड, अ, कस्टमर को चाहिए, उनके हिसाब से, डिमांड के हिसाब से प्रोडक्ट बनाया गया। बट अब क्या चीज़ देखने को मिल रही है कि पब्लिक की इमेजिनेशन जो है या जो वो चाहते हैं वो कमज़ोर होती जा रही है। तो जब वो कमज़ोर हो रही है तो उसकी कमान उठाने के लिए प्रोड्यूसर को अपना और रूल लगाना पड़ेगा, प्रोड्यूसर को अपना रूल चलाना पड़ेगा, या जो हाईएस्ट अथॉरिटी है उनको अपना रूल चलाना पड़ेगा, ताकि एक बेटर प्रोडक्ट, एक अच्छे तरीके से अच्छा, अ, क्रिएटिविटी दिखाई जा सके, अच्छा प्रोडक्ट बनाया जा सके। और मार्केट में जैसे आज वो प्रोडक्ट से फ्लडेड है, लेकिन बहुत सारे प्रोडक्ट्स क्या है कि जो कस्टमर सेंट्रिक है तो वो पब्लिक की इमेजिनेशन कमज़ोर होने की वजह से इतने अच्छे नहीं हैं, तो उनको चेंज करके या उनके हिसाब से क्या है, मार्केट को फ्लड तो करना है, लेकिन वहाँ पे अच्छे variety of better products, innovative products लेके आने हैं। इसके लिए स्वराज की बात की गई है, मतलब प्रोड्यूसर वहाँ पे थोड़ा सा अपना रूल चला के वो अच्छा इनोवेशन लेकर आए, right. Next is eliminating untouchability, अस्पृश-, अस-, अस्पृश्यता का उन्मूलन। Caste discrimination has not, uh, still not ceased to be a feature of Indian public life. Gandhian ideal of social consciousness to eliminate it needs to be taken forward. कि अब गांधी जी ने अनटचेबिलिटी के लिए, अ, ध्यान दिया था अनटचेबिलिटी पे, उन्होंने इवन जो, अ, जैसे बोलते हैं ना हम वॉशरूम्स वगैरह, तो उन्होंने खुद साफ़ किए थे जाके, ये दिखाने के लिए कि ऐसा नहीं है कि यही लोग साफ़ कर सकते हैं, या ये लोग साफ़ करते हैं तो ये गंदे हैं या ये अनटचेबल्स हैं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो उन्होंने बहुत काम किया था और बहुत इस पे गौर भी दिया था, फरमाया था कि भाई ये डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म किया जाना चाहिए, ये अनटचेबिलिटी का, अ, को ख़त्म किया जाना ज़रूरी है। एक, अ, वेलफेयर तभी हो पाएगा, अगर इस तरीके से डिस्क्रिमिनेशन होगा तो बहुत सारे लोग तो वैसे ही गरीबी में या इस तरीके से डिस्क्रिमिनेशन में बहुत सारी फैसिलिटी से, बेनिफिट से डिप्राइव्ड रहेंगे, तो डेवलपमेंट हम नहीं कर सकते, डेवलपमेंट पॉसिबल ही नहीं है ऐसी कंट्री का। लेकिन आज के टाइम पे भी बहुत सुधार आया है कंपैरेटिवली, लेकिन फिर भी कास्ट डिस्क्रिमिनेशन हमें आज के टाइम पे भी देखने को मिलती है इंडिया, अ, इंडिया में, इंडिया की जो, अ, पब्लिक लाइफ है वहाँ पे सोसाइटी में हमें कास्ट डिस्क्रिमिनेशन आज भी देखने को मिलती है, जाति के, अ, तौर पे भेदभाव हमें आज भी देखने को मिलता है। तो इसको ख़त्म करने के लिए जो गांधी जी का आइडियल था कि अनटचेबिलिटी को ख़त्म करना है, एक वो सोशल कॉन्शियसनेस सामाजिक चेतना लेकर आनी है, ताकि मतलब एक वो अवेयरनेस लेके आनी है वापस से लोगों में और ज़्यादा, ताकि इस चीज़ को एलिमिनेट किया जा सके, अनटचेबिलिटी को एलिमिनेट किया जा सके, इसको आगे ले जाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Next is women in emancipation, महिला मुक्ति। With glass ceiling still far from being shattered in the public sphere, the Gandhian thought of women emancipation continues to hold relevance. कि क्या चीज़ है कि अगर हम आ, महिलाओं की बात करते हैं, विमेन की, तो गांधी जी ने महिला मुक्ति पे बहुत ज़्यादा उन्होंने बात की थी कि वो इसकी बहुत इम्पोर्टेंट है ये चीज़, इस चीज़ की ज़रूरत है कि महिलाओं को भी फ्रीडम दी जानी चाहिए, उनका भी एम्पावरमेंट होना चाहिए, ठीक है। इस पे गांधी जी ने फोकस किया था और ये आज के टाइम पे भी ज़रूरी है, क्योंकि आज बेशक से हमें देखने को मिल रहा है कि विमेन बहुत आगे जा रही हैं, हर फील्ड में हमें देखने को मिल रही है, बट स्टिल क्या बोला गया, with glass ceiling still far from being shattered, कि वो जो एक छत है ना, जहाँ तक हमें पहुँचना है, जहाँ तक जिस लेवल तक हमें महिलाओं को पहुँचाना है, वो छत को तोड़ना, वो ग्लास की शीशे की बनी छत है, उसको तोड़ना अभी भी बहुत दूर है, उसको हमें तोड़ना है। तो उसको तोड़ने के लिए, वहाँ तक महिलाओं को पूरा कर लेके जाने के लिए, उनको मुक्त करने के लिए हमें गांधी जी के इस आइडियल को और ज़्यादा महत्वपूर्णता दे, देते हुए आगे बढ़ाने की ज़रूरत है आज के टाइम पे, राइट। सो गांधीयन थॉट्स, जो गांधी जी के थॉट्स हैं, कंपैशन, करुणा के, या पंक्चुअलिटी पे, समय की पाबंदी, स्वच्छता पे, सैनिटेशन के हिसाब से, तो ये आज के टाइम पे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस वो आज के टाइम पे रखते हैं प्राइवेट, पब्लिक और प्राइवेट लाइफ्स पे, और जो हाइजीन के टूवर्ड्स हमारा कैजुअल एटीट्यूड है तो वो नहीं होना चाहिए, उस पे भी गांधी जी के आइडियल, आइडल्स बहुत ज़्यादा, या उनकी जो हम, हमें विचारधारा है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्णता हमें देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस वो रखते हैं आज के टाइम पे। हमें उन चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत है। Ultimately all ideals and thoughts of the Mahatma were reached by him via a process of lifelong experimentation with truths, and this makes Gandhian thoughts most significant in what is called, uh, what is being called by a few as post-truth era. कि ये जो थॉट्स है, ये जो आइडियल्स है, ये गांधी जी ने कैसे निकाले हैं, कैसे पहुँचे हैं वो इन तक, अपनी उन्होंने लाइफ के साथ एक्सपेरिमेंटेशन किया है, ट्रुथ्स के साथ किया है, तो बहुत सारा उन्होंने देखा है, उसके बाद उन्होंने अपने आप को समझा है, उन्होंने दुनिया को समझा है, उन्होंने जो चीज़ें हो रही हैं उनको समझा है, और इसीलिए ये इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट, अ, हमें देखने को मिलते हैं, इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट देखने को मिलते हैं। और तभी इनको कई बार कुछ लोगों के द्वारा ये भी कहा जाता है कि ये एक पोस्ट ट्रुथ एरा है।
ठीक है, सो गांधी जी के थॉट्स उस टाइम पे भी बहुत अच्छे थे, उस टाइम पे भी बहुत रेलेवेंट थे और आज के टाइम पे भी हमें बहुत ज़्यादा रेलेवेंट देखने को मिलते हैं, जिन्हें हमें अपनी लाइफ में इनकलकेट करना ज़रूरी है to lead a better and healthy and developed life. So this was all for this question guys. I hope you all have liked this analysis. अपना फीडबैक गाइज हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much. Have a great day ahead. जय हिंद।